फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे स्टार्टर्स के सिलेक्शन के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि इंडस्ट्रीज में कौन से एप्लीकेशन में कौन से टाइप का स्टार्टिंग मेथड हम लोग यूज़ करेंगे, इसका सिलेक्शन कैसे किया जाता है। तो कोई अगर इंटरव्यू में आपसे ये पूछे कि आप स्टार्टर्स का सिलेक्शन किस बेसिस पर करते हैं, तो शॉर्ट में बताइए कि इसका क्या जवाब देना है, कौन से स्टार्टर्स हमें कहाँ यूज़ करने चाहिए, इसके कुछ बुलेट्स पॉइंट मिल जाए तो इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी प्रिपरेशन ईजिली हो सकती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि स्टार्टर्स का सिलेक्शन कैसे किया जाता है और इंटरव्यू में अगर आपसे कोई पूछे तो कुछ कुछ बुलेट्स पॉइंट्स ऐसे हैं जो हर स्टार्टर के बारे में आपको पता होनी चाहिए ताकि उसके हिसाब से आप अपना आंसर फ्रेम कर सकें। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात आती है डीओएल स्टार्टर की। देखिए, आपका स्टार्टिंग मेथड क्या होगा ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आपके प्लांट की एप्लीकेशन क्या है। आप उसमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की डिमांड रखते हैं या आपके मोटर की रेटिंग बहुत ज़्यादा हाई है, आपकी जो भी एप्लीकेशन है वो कांस्टेंट स्पीड की रिक्वायरमेंट रखती है या रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको मोटर की स्पीड चेंज करनी पड़ेगी। तो आपकी एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट क्या है इस पर डिपेंड करेगा कि आप कौन से टाइप का स्टार्टर उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं। जैसे अगर आपकी एप्लीकेशन हाई स्टार्टिंग टॉर्क की डिमांड करती है तो वहां आपको डीओएल स्टार्टर ही यूज करना चाहिए। अब इंडस्ट्रीज में जो मेजोरिटी ऑफ मोटर्स होती है या जो मेजोरिटी ऑफ एप्लीकेशंस होते हैं ये हाई स्टार्टिंग टॉर्क का ही डिमांड करते हैं और यही रीजन है कि इंडस्ट्रीज में 85% स्टार्टिंग डीओएल स्टार्टर्स के थ्रू ही की जाती है, क्योंकि डीओएल स्टार्टर आपको हाई स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करता है और अगर आपकी एप्लीकेशन को हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ही रिक्वायरमेंट है तो डीओएल स्टार्टर से अच्छा स्टार्टिंग मेथड आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि डीओएल स्टार्टर की कॉस्टिंग बाकी स्टार्टिंग मेथड के कंपैरिजन में कम होती है और डीओएल स्टार्टर में हम लोग full line voltage motor terminal में अप्लाई करते हैं। देखिए, डीओएल स्टार्टर का मतलब ही होता है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टिंग। इसका मतलब ही ये है कि डायरेक्ट 415 वोल्ट हम लोग मोटर के स्टेटर टर्मिनल पे दे रहे हैं और जब आप फुल लाइन वोल्टेज किसी मोटर टर्मिनल को देते हो तो वो motor high starting torque produce करती है। यही रीजन है कि अगर आपकी रिक्वायरमेंट हाई स्टार्टिंग टॉर्क की है तो आपको डीओएल स्टार्टर के थ्रू ही मोटर को चालू करना चाहिए। यहाँ दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि कितने रेटिंग तक हम लोग डीओएल स्टार्टिंग का यूज करते हैं। कोई बोलता है 5 एचपी तक की अगर मोटर है तो आप डीओएल स्टार्टर का यूज करिए, उसके ऊपर की अगर मोटर होती है तो आपको स्टार डेल्टा स्टार्टर के थ्रू ही मोटर को रन करना चाहिए। तो वो भी मैं आपको बता दूं कि ये कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है, आपके एप्लीकेशन पर अगेन ये डिपेंड कर जाएगा कि आप बड़ी मोटर को डीओएल में चला सकते हैं या नहीं चला सकते। जैसे हमारी इंडस्ट्रीज में 11 किलोवाट की, 15 किलोवाट की मोटर भी हम लोग डीओएल स्टार्टर से चलाते हैं।
इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है कि ऐसा कैसा पॉसिबल है कि हमने बुक्स में, इंटरनेट पर भी पढ़ा है, मैंने खुद भी पढ़ा है कि पाँच एचपी या साढ़े सात एचपी तक की जो मोटर है वो डीओएल स्टार्टर्स पर हमको चलाना चाहिए। पर हम जब इंडस्ट्रीज में जाते हैं तो वहाँ 11 किलोवाट की, 15 किलोवाट की मोटर भी आपको डीओएल स्टार्टिंग पे इजीली चलते हुए दिखती है। तो ये सब कैसे पॉसिबल है, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है। इस वीडियो को आप देखिएगा, इससे आपका ये कंफ्यूजन भी पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं स्टार डेल्टा स्टार्टर की। देखिए स्टार डेल्टा स्टार्टर हम लोग बेसिकली वहां यूज करते हैं जहां हमारे मोटर की रेटिंग बहुत ज़्यादा हाई होती है। जैसे अगर 90 किलोवाट की मोटर है, 160 किलोवाट की मोटर है, अब इतने हाई किलोवाट की मोटर को अगर आप डीओएल स्टार्टिंग के थ्रू स्टार्ट करेंगे तो मोटर का स्टार्टिंग करंट इतना ज़्यादा जाएगा कि आपके मोटर का वाइंडिंग इंसुलेशन फेल हो सकता है, वाइंडिंग इंसुलेशन वीक होने लग जाएगा अगर आप मोटर को बार बार स्टार्ट करेंगे डीओएल स्टार्टिंग के थ्रू। इसके अलावा आपके मोटर का स्टार्टिंग करंट इतना ज़्यादा जाएगा कि वोल्टेज ड्रॉप की प्रॉब्लम भी आपको फेस करनी पड़ेगी। आपका जो फीडर है उसके जो नियर बाय फीडर होंगे उसमें वोल्टेज ड्रॉप के वजह से न्यूसेंस ट्रिपिंग भी आपको फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए अगर आपके मोटर की रेटिंग बहुत ज़्यादा बड़ी है, 90 किलोवाट, 160 किलोवाट, इतनी बड़ी मोटर्स को अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको स्टार डेल्टा स्टार्टर के थ्रू ही मोटर को स्टार्ट करना चाहिए। अब स्टार डेल्टा स्टार्टर के थ्रू ऐसा क्या हो जाता है जो डीओएल में नहीं होता, स्टार डेल्टा स्टार्टर की खासियत क्या-क्या होती है, ये सब अगर आपको जानना हो तो इस वीडियो को देखिएगा। स्टार डेल्टा स्टार्टर से रिलेटेड मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं कि उसके कॉन्टेक्टर की सिलेक्शन कैसे करते हैं, स्टार डेल्टा स्टार्टर की वायरिंग भी मैंने बताई है, स्टार डेल्टा स्टार्टर में रिले की सेटिंग आप कितने पर रखेंगे, ये सारे टॉपिक हमने कवर किए हैं। तो स्टार डेल्टा स्टार्टर से रिलेटेड आपके जो भी डाउट हो उससे रिलेटेड वीडियो देखकर आप उसे पूरी तरीके से क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव। देखिए वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव एक एक्सपेंसिव स्टार्टिंग मेथड है as compare to dual starting and star delta starting. इसलिए वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव बेसिकली हम लोग वहीं यूज करते हैं जहां स्पीड वेरिएशन की रिक्वायरमेंट होती है। देखिए अगर आप किसी भी मोटर को डीओएल स्टार्टिंग से अगर रन करते हैं तो आप मोटर के आरपीएम को रनिंग में चेंज नहीं कर सकते। अगर आपकी मोटर 1500 आरपीएम की है तो वो 1500 आरपीएम पर ही चलेगी। अगर आपको मोटर का आरपीएम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से वेरी करना है, आप अगर ये चाहते हैं कि आपकी मोटर की जो रेटेड स्पीड है ये तो 1500 आरपीएम है, पर कभी आपको 1000 आरपीएम पर चलाना है, कभी 1200 आरपीएम पर चलाना है, कभी 1400 आरपीएम पर चलाना है, अगर आपको मोटर की स्पीड को वेरी करना है तो आपको वीएफडी ड्राइव के थ्रू ही ये काम करना पड़ेगा, क्योंकि वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव ही आपके मोटर को वेरिएबल स्पीड बनाकर देती है। अब ये वीएफडी काम कैसे करता है, ये स्पीड को कैसे चेंज कर देता है, ये सारी चीज़ें अगर आपको जाननी हो तो वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव पर भी मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, उसे देखकर आप वीएफडी को डिटेल में समझ सकते हैं। पर आज का हमारा टॉपिक ये है कि स्टार्टिंग मेथड का सिलेक्शन कैसे किया जाता है। तो अगर आपकी एप्लीकेशन में वेरिएबल स्पीड की रिक्वायरमेंट है तो, तो आपको वीएफडी के थ्रू ही मोटर को चालू करना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास और कोई बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं है।
अगर आपको हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट है तो आपको डीओएल स्टार्टिंग के थ्रू ही जाना पड़ेगा, पर अगर आपकी मोटर की रेटिंग बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आपको स्टार डेल्टा स्टार्टर के थ्रू ही उस मोटर को स्टार्ट करना चाहिए। तो दोस्तों DOL starter, star delta starter, variable frequency drive, इन सभी पर मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। उन वीडियोस को देखकर आप इन सभी टॉपिक्स को इन डेप्थ में समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको समझ में आया हो कि सिलेक्शन किस बेसिस पर हमें करना चाहिए, और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करने का, पर एप्लीकेशन पॉइंट ऑफ व्यू भी एक उनमें से फैक्टर है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.